ठक रहां प्रखंड के कोई पटी पंचायत अंतरकत राजेंदर चौरहे पर पूर्बंगा जिला अध्यक्षेवं वर्तमान ब्लॉक प्रमुक दाविदार अर्थर राजे यादा विद्वारा जनसंपर के लिए ओफिस का ओपनिंग किया गया आपको बता दे कि जदियो प्र समस्यों का समधान नहीं हो पाता है किसी तरव किसी को अगर कोई समस्य आती है तो जनता उनके ओफिस तक पहुंचे और जनता कि समस्यों का समधान किया जाएगा बरतमान आज के डेट में सुभारम आपने ओफिस का किया है इस ओफिस का सुभारम करने का उद्यस से क्या है और इस जो गुलामी से जो निरच्छर्टा और जो एक क्या होता है जो गुलामी के जंजीरों में जखड़ा हुआ ठक रहा है इसको मुख्त करने के लिए इस ओफिस का हमने ये उधाटन किया है और निशीत तोर पे इस हमारे कुरपटी पंचायत के खास तोर से मैं सबके एक मुहीम चलाना चाहता हूं ताकि ये मेरा ठक रहा है निशीत तोर पे एक मुख्ति के और जाए और आगे को अगसर अभी गुलामी के बेडियों में जखड़ा हुआ है बहुत सारे चीज है जो लोग दबे हुए लोग है कुछ लोग दबा कर रखे हुए मैं चाहता हू कि बिना दबे बिना कुछ ले लोग सोचंद रूप से अपना एक बार काम करें और हमको बढ़ा के आइस प्रक्रण के हरत तरह से इसको विकास को अर्षर करता हें जो आपने भी गुलामी की बात की, गुलामी का क्या आसे है, कौन सी गुलामी में लोग जखड़ा हुआ, इसको थोगा सब ब्रीफ करें मैं यहां बहुँ छोटे से पत्पे चुनाव लड़ने, पंचाय समयती, बीडी सी चुनाव लड़ने में इस कौरपटी माया हूँ, और मेरे आते ही काफी यहां कौरपटी पंचायत के नौजवानों में, बड़े बुज़ूर्गों में, मताव बहनों में काफी एक हर्स था सब लोगों ने चाहा कि इस बार मैं यहां से पंचाय समयती बनके, परखंड परमोख जा के बनके मैं ठक रहां बैठूँ, और मैं अपने ठक रहां और इस कौरपटी, इस पूरे परखंड का मैं मुख रूप से मैं बिकास कर सकूँ धन्यवाद और नाइन भारत के लिए धीरश्रवास्ताव के रिपोर्ट ठक रहां